नमस्कार दोस्तों, क्लास एट तमारा स्टेट बोर्ड, मैतेमेटिक्स चाप्टर नमबर 6, फेक्टर राइजिशन आप अल्जेबरिक एक्स्प्रेशंस, उसमें क्वेशन नमबर अभी 2 चल रहा है, तो इसके पहले जो वीडियो मैंने बनाया है, उसमें क्वेशन नमबर 1 और फेक्टर कैसे फाइंड करने हैं, यह मेटेड हमने वन जो वीडियो था, उसमें हमने ली ली है, तो अब यह वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अन रोद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, और बेल आकन प्रेस क करें, जिसी के आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं, अब जो कोशन्स हैं, इसमें फेक्टराइजेशन के हैं, फेक्टर्स क्या होते हैं, वो हमने इसके पहले वीडियो में पॉइंट लिया है, तो अब हमें एक स्क्वेर माइनस 10x प्लस 9 को तर जो हैं, वो दो रादों, एक स्क्वेर प्लस बी एक स्प्लस सी, ये कॉड्रेटिक ट्रेनों में लोगा, एंटो सी, इनका मल्टिप्लिकेशन्स और वो कॉंस्टन्ट वैलिक मुसरिब, एक्स का कोईप्शन्ट बी, तो इन दोनों को अलग लिखना है, और इनका मल्टि इन्टू 1, एक स्केर का कोईप्शन्ट कुछ भी नहीं है, मतलब 1, 1 इन्टू 9, 9 मल्टिप्लिकेशन्स आना चाहिए, और माइनस 10, एक्स का कोईप्शन्ट है, तो माइनस 10 एडिशन्ट या सब्ट्रेक्शन्ट आनी चाहिए, ऐसे दो नमबर्स, तो दो नमबर्स देखि और 3 माइनस 3, एडिशन्ट सब्ट्रेक्शन्ट दोनों भी 10 नहीं आएंगे, माइनस 10, तो 9 और 1 के एडिशन्ट 10 आ सकती है, लेकिन एडिशन को साहिए, और मल्टिप्लिकेशन को प्लस, तो हमें नमबर्स लेने है, माइनस 9 और माइनस 1, देखिए, इनका मल्टिप्लिके अब डिशन्ट करेंगे, माइनस इडिशन करेंगे तो प्लस इंट्व माइनस यहाँपे माइनस ही रहेगा, वाइनस 9- Stephon, सेमजने तो आदिशन करने है, 9 प्लस 1, 10 और ग्रेटर नमबर्स का स्थेम, माइनस यहाँपे लिखना है, माइनस 10 होगा, अब मिडल टर्म को हमें split करना है तो यह होगा एक स्क्वेर माइनस 10x को लिखना है माइनस 9x माइनस 1x प्लस 9 अब इन दोनों में और इन दोनों में हमें common लेना है तो एक स्क्वेर माइनस 9x में x common होगा तो एक स्क्वेर से हम अगर x common लें तो यहां पर X को रहें मतलब X into X होता है तो एक एक X cancel होगा यहां पर एक X रहेगा X हम common लेंगे तो यहां पर minus 9 रहेगा क्योंकि minus 9 X को अगर हम X से divide करेंगे तो यहां पर minus 9 रहेगा अब minus X plus 9 से हमें common लेना है तो यहां पर minus sign है तर्ड टर्म को अगर negative है तो negative हमें common लेना है अब X का coefficient यहां पर one होता है कुछ भी नहीं मतलब minus one होगा तो यहां पर one और यहांपर plus nine तो nine और one में कोई भी common मतलब one कया लाओ कोई और common यहां पर number नहीं होगा 1 से nine को divide होता है तो वन हमें common लेना है, अगर यहाँ पे कुछ number नहीं है, तो हमें one common लेना होता है, अगर यहाँ पे plus है तो plus, minus है तो minus, minus one common लेने के बाद, इन दोनों का sign जो है, वो ही सिर्फ change होगा, minus one से इन दोनों का हमें divide करना होता है, तो minus से divide करेंगे, तो यहाँ पे plus x, plus को minus से divide करें, halla i ilimreichen को डिराट करें पर ऑट ूंट्स क्ट्रेज्ज दबला किट यह नए है तो हमें इने कमन लिर्णा सानवर मैंस मानन अगर यह हम प्रेकेट कर लेंगे यहां से प्रेकेट कामन तो यहां पर रह गाए ख तो यहां से ब्रेकेट कामने x-9 तो यहां पे रहेगा minus 1 तो x-9, x-1 यह दो factors आएंगे next question है y-square plus 24y plus 144 अब y-square का coefficient 1 और 144 constant value, 144 into 1 144 multiplication आना चाहिए 144 y का coefficient 24 addition and subtraction 24 आने चाहिए अब देखिए जैसे यहां पे x था वैसे ही यहां पे y है y-square plus 24y plus 144 तो इसके पहले variable x का x था अब y है तो कोई change नहीं है ऐसे ही solve करना है जैसे हमने पिछली question में solve किया था अब इन दोनों का multiplication 144 और addition मतलब b 24 है तो ऐसे दो number जिनका multiplication 144 है और addition 24 है ऐसे numbers हमें point करने है तो देखिए 144 multiplication कौन से कौन से numbers का आता है अब जिनका हमें table आता है उन में 144 जो भी numbers हैं जिनका multiplication 144 आएगा उनके addition 24 नहीं आएगी तब ऐसे में हमें क्या करना है 144 के prime factors हमें find करना है तो 144 को 2 से divide होगा 2, 7 जा 42 2, 2 जा 4 फिर 2 से divide करें 36, 2 जा 72 फिर 2 से 18, 2 से divide करें 9 3 से divide करें 3, 3 जा 9 यहाँ पे 3 बंजा 3 अब जब factors आ गए तो हमें इन में 2 group बनाने है सभी factors में 2 group बनाने है देखे 2 इंटो 4 अगर हम यहाँ पे लेंगे 4 और जो next group है इन सभी का करिए तो 3 इंटो 3, 9 9 इंटो 4, 36 अगर 36 और 4 का हम multiplication करेंगे तो यहाँ पे 144 आता है लेकिन 4 और 36 4 और 36 इनकी addition या subtraction 24 नहीं आएगी देखे subtraction करिए 36 माइनस 4, 32 आता है addition करने के बाद 40 आएगा तो हमें 24 चाहिए तो ऐसे group आभी देखे 22 का हमने group बनाया था अब इनको छोड़ी दीजे 2, 2, 2 इन तिनों का group करिए 2 इंटो 2, 4 4 इंटो 2, 8 और यहाँ पे रहेगा 3 इंटो 3 9, 9 इंटो 2 18 18 इंटो 1, 44 आता है 18 प्लस 8 के addition 26 आती है हमें चाहिए 24 subtraction करेंगे तो 10 मेलेगा तो यह भी pair जो है वो नहीं बनेगी अब यहाँ पैसे नहीं कि इनको सिरियली ही लेना है हम यहाँ 3 और 3 के साथ कोई और भी ले सकते हैं नमबर्स तो 3 इंटो 3, 9 और इन सब क्या करिए 2 इंटो 2 4, 4 इंटो 2, 8 18 इंटो 2, 16 16 और 9 16 और 9 25 आता है लेकिन 24 नहीं आता अब इनका सब्ट्रेक्शन भी करेंगे तो 24 नहीं आएगा तो अब हमें 3 इंटो 3, 9 के साथ कोई और नमबर्स लेना है सुपोज 9 के साथ हमने 2 ले लिया तो 3 इंटो 2 यहाँ पर ले सकते हैं 3 इंटो 9 इंटो 2 18 18 भी ले लिया तो भी यहाँ पर नहीं आएगा हमने पहले ले लिया तो अब देखें यहाँ को 3 को अलग करना है यहाँ का 1 3 और इससे साथ दूसरे नमबर्स ले लिये सुपोज 2 इंटो 2 4 और 4 के साथ यहाँ का 1 3 4 इंटो 3 12 अब 3 इंटो 2 6 6 इंटो 2 12 तो 12 और 12 इनका मल्टिप्लिकेशन तो 144 आना ही है एडिशन करेंगे तो 24 आता है तो हमें यहाँ पर 2 फैक्टर्स मिल गए 12 और दूसरा भी 12 तो अब हमें मिडल टर्म को स्प्लेट करना है y स्क्वेर प्लस 12y 12y प्लस 144 क्योंकि दोनों का स्प्लस रहेगा क्योंकि एडिशन करेंगे तो प्लस 24 और मल्टिप्लाइ करेंगे तो प्लस 144 अब इन दोनों में और इन दोनों में common y स्क्वेर प्लस 12y यहाँ पर y कॉमन तो y स्क्वेर से 1y कॉमन तो एक y यहांपे रहेगा common तो यहांपे plus 12 रहेगा plus plus i не तो plus common 12 और 144 इंदोनों को 12 सी δinsi डिवेड होता है तो 12 हमें common लेना है 12 y को 12 सी डिवेड करेंगे 12 12 cancel होगा यहांपे y रहेगा plus से plus common तो यहांपे plus 144 को 12 से अगर डिवेड करेंगे 12 12 12 तो रहेगा 12, टोज़़ 24, 12 का स्क्वेर 144 हो तो 144 को 12 से डिवाइड करेंगे तो 12 ही आएगा, तो y प्लस 12 यह bracket हमें common लेना है, तो अगर हम bracket common लेंगे यहां पर, तो यहां पर रहेगा y, यह bracket हमने common ले लिया, तो यहां पर रहेगा plus 12, तो y plus 12 y plus 12 यह दो फैक्टर्स आएंगे question number 4 वह देखे 5y square plus 5y minus 10 अब हम यहाँ पर अगर देखेंगे तो तीनों numbers को 5 5 10 5 से divide होता है तो हम 5 यहाँ पर 3 से common ले सकते हैं तो 5y square को 5 से अगर हम divide करेंगे तो यहाँ पर y square रहेगा plus 5 5 common अदल 5 5 cancel यहाँ पर y रहेगा minus 10 divided by 5 5 to the 10 minus divided by plus minus तो minus 2 अब जो bracket में ट्रैनों मेले उसके हमें factors find करने हैं अगर factors यहाँ पर मिलते हैं तो minus 2 into 1 c और e का multiplication minus 2 y का coefficient plus 1 तो यहाँ पर plus 1 ऐसे दो number जिनका multiplication minus 2 है और addition या subtraction 1 है तो वो numbers है 2 और 1 2 1 जा 2 2 से 1 minus करेंगे तो 1 लेकिन अब इन दोनों का अगर हम sign sign plus plus से हम लेंगे तो subtraction नहीं होगा अब subtraction होने के लिए दोनों में से किसी एक का sign minus होना ज़री है तो अगर हम minus 2 को लेंगे तो यहाँ पर minus 2 plus 1 minus 1 होगा क्योंकि greater number को minus sign लिया तो subtraction को greater number का sign आ जाएगा तो यहाँ पर 1 का हमें sign minus लेना है तो 2 minus 1 1 आएगा multiplication करेंगे तो प्लस इंटो minus minus 2 into 1 2 तो हमें यहाँ पर लिखना है y square plus 1y को 2y plus 2y minus 1y और यह minus 2 अब इन दोनों में और इन दोनों में common तो यहाँ पर 5 लेना है y square से हम y common लेंगे तो एक y एक y यहाँ पर cancel होगा एक y रहेगा plus 2y से y common तो यहाँ पर रहेगा 2 minus अगर यहाँ पर third number है तो minus common y का coefficient कुछ भी नहीं है तो हमें one common लेना होता है ऐसे में तो minus one common लेगे तो सिर्फ इन दोनों का sign change होगा minus y का होगा plus y minus 2 का होगा plus 2 और यह square bracket यहाँ पर close तो 5 into अब square bracket में हमें common लेना है y plus 2 यह bracket अगर यह bracket हम common लेंगे y plus 2 तो यहाँ पर y plus 2 common लेने के बाद रहेगा y यहाँ पर y plus 2 common लेने के बाद यहाँ पर गाँ माइनस वन तो फाई इन्टू वाइप लस्टू इटू वाई-1 तो इन्हें हम ऐसे भी लिख सकते हैं 5 इन्टू अब यह स्क्वेर ब्रैकट लिकने की जरौत नहीं है 5 इन्टू वाई-2 इन्टू वाई-1 तो यह तीन फैक्टर जो हैं वह जो भी दिया आ यहां पर फ दोस्तों अगे के जो questions हैं वो हम next video में लेंगे ठीक है thank you